आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, हमारा आज का प्रश्न है, एक रेलगाड़ी जिसकी चाल 60 किलोमीटर प्रति घंटा है 120 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 15 सेकंड में पार कर लेती है, तो रेलगाड़ी की लंबाई मीटर में कितनी होगी? हमारे पास विकल्प दिए गए हैं, ये है पहला विकल्प, दूसरा विकल्प, ये है तीसरा विकल्प और ये है चौथा विकल्प। तो आइए अब हम इस प्रश्न को हल करते हैं। सबसे पहले हमारे पास रेलगाड़ी की चाल दी गई है, चाल बराबर है 60 किलोमीटर प्रति घंटा और हमें रेलगाड़ी की लंबाई मीटर में ज्ञात करनी है, तो हमें इसे मीटर प्रति सेकंड में बदलना होगा। तो हम इसे गुणा करेंगे 60 गुणा पाँच बटे अट्ठारह मीटर प्रति सेकंड से। अब कहा गया है कि वो 120 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 15 सेकंड में पार करती है, तो हमारे पास जो समय बराबर है, समय बराबर है वो 15 सेकंड के बराबर दिया गया है और रेलगाड़ी के द्वारा तय की गई दूरी बराबर होगी, दूरी बराबर होगी, हम मान लेते हैं कि जो रेलगाड़ी की लंबाई है वो x के बराबर है, जमा प्लेटफॉर्म की लंबाई हमें दी गई है 120 मीटर के बराबर, तो यहाँ पर कुल दूरी बराबर होगी x जमा 120। अब जैसा कि हम जानते हैं चाल बराबर होता है, चाल बराबर है दूरी वटे समय। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं चाल जो कि हमारे पास 60 गुणा पाँच बटे अठारह के बराबर है, ये बराबर होगी दूरी, दूरी x जमा 120 और समय हमारे पास बराबर है 15 सेकंड के। तो अब हम इसको हल करते हैं, तो यहाँ से ये बराबर हो जाएगा, इसको 6 से काटने पर ये बन जाएगा 10, यहाँ पर आएगा ये 3 के बराबर, तो हम इसे लिखेंगे 10 गुणा पाँच बटे तीन, यहाँ पर 15 को इस तरफ लेके आते हैं तो गुणा 15 बराबर है x जमा 120। अब तीन गुणा पाँच बराबर होते हैं 15 के, तो यहाँ से हमारे पास आएगा 10 गुणा पाँच गुणा पाँच बराबर है 250 बराबर है x जमा 120। हमें x का मान ज्ञात करना है जो कि हमने रेलगाड़ी की लंबाई माननी है, तो x बराबर होगा 250 माइनस 120 जो कि बराबर है 130 मीटर के। तो हमारे पास रेलगाड़ी की जो लंबाई है वो 130 मीटर के बराबर है और यहाँ से हमारा जो विकल्प सही हो रहा है वह है विकल्प नंबर तीन। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।